आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So let us solve this question. इस क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है कि हमें एक स्टेटमेंट को प्रूव करना है। A cork is floating in a water tube. एक कॉर्क है जो फ्लोट कर रहा है किसी वाटर ट्यूब पर। What is the apparent weight of the cork, और हमें उस कॉर्क का क्या निकालना है, अपेरेंट वेट। तो लेट अस से पहले तो हमारे पास एक ट्यूब बना लेते हैं हम। इसके अंदर हमारा एक छोटा सा कॉर्क है जो क्या कर रहा है, फ्लोट कर रहा है। तो मतलब उसका कुछ पार्ट पानी की सरफेस के ऊपर होगा और बाकी का पार्ट पानी की सरफेस के नीचे की तरफ। अब इसमें हो क्या रहा होगा, ये एक बैलेंस्ड कंडीशन में है, मतलब हमारा जो कॉर्क है वो इक्विलिब्रियम में है, क्योंकि क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि वो फ्लोट कर रहा है। तो जब ये इक्विलिब्रियम में है तो अभी इसका अगर एफबीडी बनाए तो यहाँ पर क्या क्या बनेंगे फोर्सेस। इसका खुद का वेट नीचे की तरफ लग रहा होगा कितना, mg। अगर इसका मास हम m मान लेते हैं तो नीचे की तरफ फोर्स आ गया mg। अब जो ये वाटर है ये इस पर कौन सा फोर्स लगा रहा होगा, वाटर थ्रस्ट फोर्स लगाता है, ऊपर की तरफ बॉयंसी फोर्स लगेगा कितना, एफबी। और ये कितना होता है, volume inside into rho of liquid into g. अब हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो हमारा ये कॉर्क है ये इक्विलिब्रियम में था, तो एफ बी किसके इक्वल हो जाएगा, एम जी के। अब यहाँ पर हमारे फोर्स जो एम जी वाला फोर्स है वो तो बैलेंस हो गया एफ बी से, तो इसका अपेरेंट वेट एक्चुअली में हो कितना गया, ज़ीरो। तो जो आंसर पूछा गया है क्वेश्चन में कि what is the apparent weight of the cork, वो हमें कितना मिलेगा, ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर इसको बैलेंस कर दिया है किसने, एम जी को बैलेंस किया गया है एफ बी फोर्स के थ्रू।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।